नमस्कार दोस्तों, मैं आदिति आप सभी लोग का करंट अवेयरनेस चैनल में स्वागत करती हूँ, जहाँ पे हम लेते हैं करंट का टॉपिक और उसे अच्छे से डिस्कस करते हैं। तो आज हम बात करेंगे India's first Kisan rail. Recently में ही ये डिसीज़न लिया गया था जब 2020 और 21 का बजट है वो अनाउंस हुआ था, उस टाइम पर बता दिया गया था कि KISAN RAIL है वो जल्द ही इनोग्रेट होने वाली है, बनने वाली है स्पेशली फॉर द फार्मर्स। और उसका रीज़न ये है कि जो इंडिया है वो वर्ल्ड का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है फ्रूट एंड वेजिटेबल्स का, आफ्टर चाइना। नंबर वन पे चाइना है, उसके बाद आता है इंडिया। और इंडिया के अंदर थर्टी से फोर्टी परसेंट है जो फ्रूट एंड वेजिटेबल्स वो हर साल वेस्ट होती हैं, जिनका सिर्फ उनके वेस्ट के साथ साथ जो कॉस्ट है वो भी, कि उसको पैदा करने में जो कॉस्ट लगा होगा, प्रोड्यूस करने में वो वेस्ट हो रहा है, मैन पावर वेस्ट हो रहा है और साथ के साथ वाटर भी वेस्ट हो रहा है। तो इन सभी प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व करने के लिए भारत सरकार ने एक डिसीज़न लिया था KISAN RAIL, जिससे कि जो किसान हैं उनको जो लॉस होता है वो ना हो, और साथ ही साथ जो टारगेट है 2022 तक जो फार्मर्स के इनकम को डबल करना है उसकी तरफ भी हम बोल सकते हैं एक स्टेप फॉरवर्ड है KISAN RAIL. रिसेंटली में ही सेवन्थ ऑफ अगस्त 2020 को union minister of agriculture Narendra Singh Tomar and railway minister Piyush Goyal ने इस ट्रेन को इनॉग्रेट किया है, जो कि Maharashtra के Devlali से लेके Bihar के Danapur तक जाएगी। Maharashtra से ये ट्रेन स्टार्ट होगी सुबह 11 बजे और ये Bihar में पहुंच जाएगी अगले दिन शाम को 7 बजे के आसपास, 6:45 पे एग्जैक्टली टाइम। और ये जो अनाउंसमेंट थी ये ऑलरेडी ही बजट में कर दी गई थी और ये जो प्रोजेक्ट है वो स्टार्ट किया है इंडिया, Indian Railway ने। इस ट्रेन के अंदर रेफ्रिजरेटर होगा जिसके अंदर, जिसमें स्पेशली वो फ्रूट एंड वेजिटेबल्स होगा जो कि जल्दी से ख़राब हो जाता है, जो कि जिसका जो टाइम ड्यूरेशन होता है वो शॉर्ट पीरियड होता है। उन फ्रूट एंड वेजिटेबल्स को कैरी किया जाएगा, पहुंचाया जाएगा एक जगह से लेके दूसरे जगह तक। जैसे कि Maharashtra है, वहाँ पे बहुत सारे फ्रूट एंड वेजिटेबल्स हैं वो प्रोड्यूस होते हैं और 30 से 40% वो हर साल वेस्ट हो जाते हैं। अगर हम कैलकुलेट करें मनी में तो ये 8.3 बिलियंस हो जाता है जो कि वेस्ट होता है। तो इस चीज़ को भी रिड्यूस करने के लिए ये डिसीज़न लिया गया है। इन ट्रेन के अंदर रेफ्रिजरेटर होगा प्रॉपर, जो कि सप्लाई करेगा फ़िश का, मीट का एंड मिल्क का, और साथ के साथ अचीव करेगा फार्मर्स की इनकम को डबल करने के लिए 2022 तक का जो टारगेट है।
ये ट्रेन है अभी रिसेंटली में इसको सिर्फ वीकली ही एक वीकली का डिसीज़न लिया गया है कि हफ्ते में सिर्फ एक ही बार ये ट्रेन चलेगी। और साथ ही साथ कॉस्ट कटिंग हो रही है यहाँ पे कि अगर कोई वेजिटेबल है जो कि महाराष्ट्र में होता है और वो बिहार तक पहुँचते पहुँचते या फिर अदर किसी सिटी में पहुँचते पहुँचते जो उसका कॉस्ट है वो काफ़ी ज़्यादा हाई हो जाता है, और यहाँ पे अगर वो ट्रेन के थ्रू जाएंगे तो वहाँ पे कॉस्ट है वो भी रिड्यूस हो जाएगा। सपोज़ हम एग्जांपल लेते हैं कि अनियन ओनियन है, अगर वो महाराष्ट्र में पचास रुपये का मिलता है और तो वो बिहार में जाते जाते वो एट्टी रुपीज़ का हो जाता है, क्योंकि उसके अंदर उसका ट्रांसपोर्ट का भी जो कॉस्ट है वो इंक्लूड हो जाता है। लेकिन ट्रेन के अंदर है वे ट्रांसपोर्ट का भी कम हो जाएगा, जो पैसा लगता है वो कम हो जाएगा। और साथ ही साथ अगर ट्रक के थ्रू, रोड के थ्रू किसी सब्जी को भेजा जाता है, लाइक हम एग्जांपल लेते हैं टमाटर को भेजा जा रहा है एक जगह से दूसरी जगह तक, तो उसमें से ये गारंटी ही है कि हंड्रेड परसेंट में से सेवेंटी परसेंट ही है जो कि बेचने लायक होंगे, थर्टी परसेंट तो मानना ही जाता है कि ये वेस्टेज ऑफ प्रोडक्ट हो जाएगा, मे भी सड़ जाएंगे, गल जाएंगे। और दूसरा रीज़न हो सकता है कि पिचक जाएंगे, तो पिचके हुए टमाटर कोई भी लेना पसंद नहीं करता है। तो इन सभी चीज़ों को भी रिड्यूस कर देगा, कॉस्ट भी रिड्यूस हो जाएगी, टाइम भी रिड्यूस हो जाएगा और चीज़ें फ्रेश भी रहेंगी, टाइम से पहुंच जाएंगी। और कोई भी फार्मर है जिसको इंटरेस्टेड है, जो अपना माल है, अपना जो उसका प्रोड्यूसर है, कोई भी सब्जी या फ्रूट है या मिल्क है या मीट है, वो एक प्लेस से दूसरी प्लेस पे पहुंचाना चाहता है या कोई इंटरेस्टेड पार्टी है, वो डायरेक्टली जाके अपना कंसाइनमेंट ट्रेन में रख सकते हैं, एक अपॉइंटमेंट लेके बुकिंग करवा के रख सकते हैं। फ़ोन नंबर भी जारी किए गए हैं। और कंसाइनमेंट है वो उसका कोई मिनिमम नहीं है कि आपको मिनिमम इतना रखना है, पचास से सौ किलो तक का कंसाइनमेंट हो सकता है। और सपोज करो कि कोई फार्मर है वो किसी गांव में है, तो वो चेक कर सकता है कि ट्रेन उसके आसपास के कौन से स्टेशन पे रुकेगी और वहाँ पे जाके अपना कंसाइनमेंट है वो जाके डिलीवर कर देगा, पहुँचा देगा, फर्दर वो इसका डिलीवर चला जाएगा कंसाइनमेंट। और इन केस की ट्रेन है वो किसी वजह से लेट हो गई है, उसका रेफ्रिजरेटर था वो ख़राब हो गया है, चला नहीं, जो भी रीज़न है जिस वजह से उसका जो फार्मर का जो प्रोड्यूस था, मतलब जो भी था, अनियन था, कोई सब्जी थी, फल था, फ्रूट था, वो ख़राब हो गया है, तो जो रेलवे है उसका कंपनसेशन भी देगी फार्मर्स को। और जो ट्रेन के स्टॉपेज है वो है मनामद, जलगांव, भुसावल, बुरहानपुर, खंडवा, इटारसी, जबलपुर, सटाना, कटनी, मनिकपुर, प्रयागराज और पंडित दीनदयाल उपाध्याय एंड बक्सर। ये सभी स्टॉपेज है। कोई भी फार्मर है जिसे अपने प्रोड्यूसर को डिलीवर करना है, वो इनमें से किसी भी स्टेशन पे जाके अपना डिलीवरी बॉक्स कंसाइनमेंट है वो दे सकता है। होप ये वीडियो आपको यूज़फुल लगी होगी। अगर यूज़फुल लगी है तो please like, share and comment, और हाँ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपका दिन शुभ रहे।